यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। मैं पहले भी कई बार ये बात कह चुका हूँ कि चीन और भारत का जो तनाव है बॉर्डर पर, उस तनाव में एक्चुअली भारत ने चीन को इस तरह से फंसाया हुआ है, या चीन पहली बार स्वतंत्रता के बाद, यानी स्वतंत्रता हमारी स्वतंत्रता के बाद और चीन पर कम्युनिस्टों के कब्जे के बाद पहली बार कम्युनिस्ट कहीं संसार में किसी भी देश से अगर फंसा है तो वो पहली बार फंसा है। वो अमेरिका से ट्रेड वार कर रहे थे, डब्ल्यू टी ओ चले गए, डब्ल्यू टी ओ ने उनको रिलीफ दे दी, अमेरिका पीछे हटना पड़ा। पूरे वर्ल्ड में जहाँ कहीं भी वो गए वहाँ पर उन्होंने ट्रेड वार किया हो या प्रभुत्व का वार किया हो, हर जगह वो प्रिवेल करते रहे, हमारे यहाँ भी करते रहे। लेकिन अभी पिछले चार पाँच महीने का, जून के पहले का, मई से या अभी तक की हम बात करें तो चीन पहली बार संसार में अपने आप को फंसा हुआ पा रहा है। मैंने तब भी ये कहा था कि गलवान से चीन अगर जाता है पीछे, अब हम कह रहे हैं नाइनटीन सिक्सटी टू से पहले जाइए, और नाइनटीन सिक्सटी टू का हमारा रिकॉर्ड है, नेहरू जी के साथ जो समझौता हुआ है, तो उस रिकॉर्ड नाइनटीन सिक्सटी टू के रिकॉर्ड के अनुसार आप जहां पर थे वहां पर जाइए। आप ये मत बताइए कि आप जून जून में चौदह जून को कहाँ थे। और हम जानते हैं कि वो अगर पीछे जाते हैं तो उन्होंने मोर देन सिक्सटी परसेंट दूसरे देशों को कब्जा करके रखा है और दूसरे देशों की टेरिटरी भी उसने कब्जा करके रखा है। अगर वो हमारी तरफ आगे बढ़ते हैं तो यू एस के साथ युद्ध हो सकता है, भारत के साथ युद्ध हो सकता है, और युद्ध में वो चारों ओर से घिरा हुआ है क्योंकि उसके जितने भी रेवोल्यूशनरी कंट्री हैं, जिन कंट्रियों की ज़मीनें उसने टापू, ज़मीन और समुद्रों पर कब्जा करके रखा है, वो सारे इस समय तैयार हैं। इसी बीच एक सूचना आई कि जी जिनपिंग ने कल तिब्बत को लेकर एक बैठक की और उस बैठक में कहा गया कि तिब्बत को की एजुकेशन प्रणाली बदलनी है, तिब्बत के लोगों को जो धार्मिक सांस्कृतिक उनकी विरासत है उस विरासत को चीन के कंफर्टेबल बनाना है। अब देखिए, उन्होंने कहा तिब्बत को चीन के कंफर्टेबल बनाना है, यानी कि चीन के मस्तिष्क में भी कहीं ना कहीं ये बात है कि तिब्बत हमारा पूर्ण रूप से हिस्सा नहीं है और हमने कब्जा करके रखा है और कभी भी तिब्बत स्वायत्त हो सकता है, क्योंकि तिब्बत के जो सर्वोच्च नेता हैं वो भारत में हैं, दलाई लामा, सन नाइनटीन फिफ्टी नाइन से पहले, वन नाइनटीन फिफ्टी नाइन के बाद से। अब तिब्बत पर जो वॉर चल रहा है, यानी कि संसार भर का, वो ये है कि तिब्बत चीन का हिस्सा है या नहीं है। नाइनटीन फिफ्टी में चीन पर चीन ने जब तिब्बत पर कब्जा किया उस समय चीन तिब्बत स्वतंत्र था। उन्नीस सौ बारह से लेकर तो एकदम स्वतंत्र था और बारह से पहले उनकी कुछ ट्रीटियां वगैरह हुआ करती थी, लेकिन तिब्बत हमारा प्रोटेक्टोरेट स्टेट था। हमारा, जब हम प्रोटेक्टोरेट स्टेट कहते हैं तो प्रोटेक्टोरेट स्टेट का मतलब होता है जैसे जैसे हमारे लिए इस समय आ, भूटान है, कि उसकी सुरक्षा की जिम्मेवारी हमारी है, वो स्वतंत्र रहेगा, उससे हमारा कोई उसके हम टैक्सेस नहीं लेंगे, हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन उसकी सुरक्षा की जिम्मेवारी हमारी है। ऐसा तिब्बत क्षेत्र भी हमारा नाइनटीन फिफ्टी में हुआ करता था। चीन पर कम्युनिस्टों ने कब्जा किया और चीन के जो ओरिजिनल शासक थे उस समय के, वो यहाँ से माइग्रेट किए और फोमोसा नाम के एक टापू पर गए, जिसको आज आप दूसरे नाम से जानते हैं। और फोमोसा में उन्होंने जाकर अपनी सरकार बनाई और उसको नया नाम दिया जिसका नाम था ताइवान। तो हम सब जानते हैं ताइवान ओरिजिनल कंट्री है, ताइवान ओरिजिनल चीन है, और सेवेंटी के दशक तक ताइवान ही यू एन ओ में चीन का रिप्रेजेंटेशन करता था। इस चीन जो आज का कम्युनिस्ट चीन है, उस चीन को सेवेंटी के दशक तक यू एन ओ ने मान्यता नहीं दी थी, यू एस ने उनको कभी मान्यता नहीं दी। जब यू एन ओ ने मान्यता दे दी तो उसके बाद यू एस को भी मान्यता देनी पड़ी नाइनटीन सेवेंटी थ्री सेवेंटी four के तरफ। लेकिन तिब्बत पर जो चीन का कब्जा है उसको यू एस ने कभी भी मान्यता नहीं दी, इवन आज भी मान्यता नहीं दी। भारत ने भी ये पॉलिसी अपनाई थी कि जब नाइनटीन फिफ्टी में उन्होंने तिब्बत पर कब्जा किया तो हमने उनको कभी मान्यता नहीं दी। लोगों का ऐसा मानना है कि दो हज़ार तीन में वाजपेयी ने जब तिब्बत के मार्ग से, यानी कि नाथुला के रास्ते से मानसरोवर की रास्ता खोली कैलाश मानसरोवर के लिए, तो लोगों का कहना है कि तिब्बत को हमने मान्यता दे दी थी कि वो चीन का पार्ट है। ये गलतफहमी लोगों की है। मैं आपको बता दूं कि वाजपेयी जी ने उस समय जब सिक्किम का विवाद था, क्योंकि चीन ने सिक्किम को कभी भी भारत का हिस्सा नहीं माना, उस समय दो हज़ार तीन में जब हमने नाथुला दर्रा खोला तो नाथुला दर्रे से जब रास्ता खोला गया तो इसका मतलब ये कहा गया कि ये सिक्किम को चीन के द्वारा मान्यता दे दी गई क्योंकि सिक्किम के रास्ते से वो नाथुला दर्रा निकलता है। अब बात ये आती है कि वाजपेयी ने क्या तिब्बत को मान्यता दी। वाजपेयी की तिब्बत की मान्यता के लिए भी ये कहा गया कि भाई चूंकि तिब्बत चीन के कब्जे में है और चीन का रास्ता जो मानसरोवर का रास्ता है वो हमने नाथुला दर्रे से खोला तो ये, और चीन के साथ उसका समझौता किया, इसका मतलब ये हो गया कि हमने चीन को, तिब्बत को मान्य कर लिया चीन के पास। ऐसा नहीं है। वाजपेयी जी ने जो अपना स्टेटमेंट दिया था, क्योंकि हम जब मान्यता की बात करते हैं, कोई भी कंट्री किसी दूसरे कंट्री पर जब कब्जा कर लेता है तो उसके साथ राजनयिक संबंध हम तभी मनाते हैं बनाते हैं जब हम उसको मान्यता दे देते हैं। जैसे तालिबानियों ने अफगानिस्तान पर कब्जा करके रखा था तो अफगानिस्तान की सरकार तो तालिबान के हाथ में थी, लेकिन हमने कभी मान्यता नहीं दी, विश्व के दूसरे कंट्री ने भी कभी उनको मान्यता नहीं दी, इसलिए अफगानिस्तान के साथ किसी ने कोई ट्रेड और कोई व्यापार नहीं किया, वो एक आतंकवादी क्षेत्र बना रहा।
ऐसे ही चीन को तिब्बत की मान्यता, यानी कि तिब्बत को हम स्वायत्त क्षेत्र मानते हैं, तिब्बत को हम स्वतंत्र क्षेत्र मानते हैं, या तिब्बत को हम चीन का क्षेत्र मानते हैं। स्वायत्त तिब्बत, स्वायत्त तिब्बत का मतलब होता है कि तिब्बत के दो बड़े पार्ट्स हैं। एक पार्ट वो है जो जो चीन ने कब्जा करने के बाद अपने हिस्से को भी तिब्बत की बाउंड्री अल्टर कर दी। तो स्वायत्त क्षेत्र तिब्बत को तो हमने चीन का हिस्सा माना, लेकिन जो तिब्बत है, ओरिजिनल तिब्बत है, जो दलाई लामा का क्षेत्र है, उस क्षेत्र को हमने मान्यता नहीं दी। और हमने कहा भी उस समय, वाजपेयी जी की बात अगर कहें तो वाजपेयी जी ने कहा कि हम अभी अस्थायी रूप से ये मान ये ये रास्ता खोल रहे हैं। तो मान्यता अब अस्थायी रूप से खोल रहे हैं तो लोगों ने कहा कि वाजपेयी जी ने मान्यता दे दी कि तिब्बत चीन का हिस्सा है। ऐसा नहीं, मान्यता दो प्रकार की होती है। एक को हम डी फैक्टो मान्यता कहते हैं, डी फैक्टो रिकॉग्निशन कहते हैं, एक को डी जियो रिकॉग्निशन कहते हैं, यानी कि विधिपूर्ण मान्यता और डी फैक्टो तथ्यहीन मान्यता। तो डी फैक्टो मान्यता जब दी जाती है तो किसी भी कंट्री को ऐसा मान्यता देकर ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो हमारे नियमों पर, हमारी जो फिलॉसफी है, हमारी जो बात है, उसके अनुसार खरा उतरेगा और वो उस जिस हिस्से की हम मान्यता दे रहे हैं उस हिस्से में हमारे अकॉर्डिंग काम करेगा। अगर वो नहीं करेगा तो तथ्यहीन मान्यता, जिसको हम डी फैक्टो रिकॉग्निशन कहते हैं, उसको कोई भी कंट्री कभी भी विड्रॉ कर सकता है। लेकिन डी फैक्टो मान्यता को एक लंबे समय तक चलने के बाद वो कंट्री जिसने मान्यता दी है, जिसने रिकॉग्निशन किया है, वो उस कंट्री को डी ज्योर मान्यता भी दे सकता है और कहता है कि अब हम विधिक रूप से इसको मान्यता देते हैं और ये उसका हिस्सा है। आज भी तिब्बत को हमने, वाजपेयी के स्टेटमेंट के अनुसार, आज भी तिब्बत को हमने डी ज्योर मान्यता नहीं दे रखी है, हमने उसको डी फैक्टो मान्यता दे रखी है, यानी कि तथ्यहीन मान्यता दे रखी है, जिसको विड्रॉ करने का अधिकार हमको है। और भारत, मुझे लगता है कि किसी भी स्टेज पर जब ये थोड़ा और आगे बढ़ेगा तो भारत उसका इस्तेमाल जरूर करेगा कि हम डी फैक्टो मान्यता को भी वापस लेते हैं। जबकि अमेरिका ने आज भी तिब्बत को मान्यता, तिब्बत को चीन के हिस्से के रूप में मान्यता नहीं दी। इसलिए माइक पॉम्पियो का, अगर जो अमेरिका के विदेश मंत्री हैं, उनका स्टेटमेंट आप सुनेंगे तो उन्होंने ये कहा कि देखिए, हम जो लोग तिब्बत के से हमारे राजनयिक संबंधों को स्थापित नहीं होने दे रहे हैं, राजनयिक संबंध कहाँ स्थापित होंगे? राजनयिक संबंध तभी स्थापित होंगे जब वो कंट्री इंडिपेंडेंट होगा। हम किसी कंट्री के अंदर कोई हिस्सा है तो उसके साथ राजनयिक संबंध नहीं स्थापित कर सकते। अमेरिका कह रहा है कि हम तिब्बत के साथ राजनयिक संबंध बनाना चाहते हैं चीन से हटकर, क्योंकि हमने कभी भी तिब्बत को चीन का हिस्सा नहीं माना, इसलिए तिब्बत के साथ हम राजनयिक संबंध बनाना चाहते हैं। और ये राजनयिक संबंधों को चीन के पदाधिकारी बनाने नहीं दे रहे हैं, इसलिए चीन के ऐसे अधिकारी जो तिब्बत के साथ हमारे स्वायत्त संबंध नहीं बनने दे रहे हैं, राजनयिक संबंध नहीं बनने दे रहे हैं, हम उनके वीजा कैंसिल करते हैं और उनको उनको अमेरिका में आने की अनुमति नहीं देते।
ये जो तिब्बत को लेकर अभी जो जी जिनपिंग बैठक की और उन्होंने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया कि तिब्बत में confidence बिल्डिंग होनी चाहिए, यूथ को एक दिशा देनी चाहिए, चीन का महत्व उनको समझाना चाहिए, चीन के बारे में उनको बताना चाहिए, चीन उनका फ्रेंडली स्टेट है, फ्रेंड है, ये सब बताना चाहिए। ये साफ जाहिर करता है कि चीन के मन में कितनी खुलबुलाहट है, और वो खुलबुलाहट इस स्तर की है कि अगर भारत के साथ युद्ध हुआ तो चीन की जनता अमेरिका के चीन तिब्बत की जनता चीन के खिलाफ खड़ी होगी। यहां तक कि जिनशियांग, जिसको तुर्किस्तान पहले कहा जाता था, ये मुस्लिम क्षेत्र है। हमको पता होगा कि मुगल में दो मिक्सिंग थी, तुर्क और मंगोल। मंगोल का शासक भी मुसलमान था और तुर्क भी मुसलमान थे। इन दोनों को मिक्स करके मुगल भारत में आए। तो जो जो जिनशियांग प्रांत है चीन के पास इस समय कब्जे में, वो असल में तुर्किस्तान है, प्योर मुस्लिम एरिया, जिसने पूरे एशिया के ऊपर कब्जा किया किसी जमाने पर और हमले किए। चीन ने उस पर कब्जा करने के बाद इस्लामिक स्ट्रक्चर पूरा भंग कर दिया, इस्लाम को जमीन पर मिला दिया, टोपी लगाने पर बैन लगा दिया, कुरान पढ़ने पर बैन लगा दिया और वहां कोई भी रिलीजियस प्रैक्टिस करने से मना कर दिया और बैन लगा दिया। इसलिए अभी क्या है कि उनके ये जो साठ परसेंट क्षेत्र हैं जिन पर उन्होंने कब्जा करके रखा है, चीन अब इस स्थिति में आ चुका है कि उनके स्टेट्स के अंदर अव्यवस्था फैलने लगी है और अंदर से गृह युद्ध की संभावनाएं झलकने लगी हैं, क्योंकि अट्ठारह अड़ोस पड़ोस के देश तो ऑलरेडी अपनी सेनाएं चीन अमेरिका के साथ लगाए बैठे हैं और इधर भारत अपनी सेनाएं लगाए बैठा है, और भारत किसी भी तरह से एक भी क्षण पीछे हटना नहीं चाहता है। भारत अब कठोरता से ये कह रहा है कि आप उन्नीस सौ बासठ से पहले वाली सिचुएशन पर जाइए और जब बासठ की सिचुएशन पर जाएंगे तब हम आपसे टॉक करना शुरू करेंगे कि हमें अक्साई चीन आप कब दे रहे हो, हमें शक्सगाम घाटी कब दे रहे हो, और जो क्षेत्र हमारा आपने कब्जा करके रखा है, जो भी क्षेत्र, वो हमें कब दे रहे हो, हम उस पर वार्ता करना शुरू करेंगे। तो मुझे लगता है कि ये जो मैं शुरू से कहता आ रहा था कि इस बार बहुत बुरे मोदी के फंदे में चीन फंसा हुआ है, और ये जो तिब्बत को लेकर वो अलग से बैठक करके उन्होंने तिब्बत को इंस्ट्रक्शन दी, तिब्बत के शासकों को इंस्ट्रक्शन दिए, तिब्बत की अधिकारियों को इंस्ट्रक्शन दिए, confidence बिल्डिंग के लिए कुछ मेजर्स करने की बात कही, कुछ काम करने की बात की। मुझे लगता है कि ये मोदी सरकार का प्रभाव है और अब चीन को अंदर से बहुत खतरा, बहुत डर लग रहा है, जिनशियांग में भी, तिब्बत में भी, और उन्होंने जो कब्जा करके रखा है और जो अड़ोस पड़ोस के देशों से के टेरिटरी उन्होंने कब्जा करके रखी, उन सभी में उनको अब घबराहट हो रही है, क्योंकि उनको लग, लगता था कि भारत को हम एक बार प्रेशर में ले लेंगे और भारत अगर प्रेशर में जैसे आता रहा पिछले साठ साल, वैसे अगर भारत प्रेशर में अब की बार भी आ गया तो हमारी सत्ता जमी रहेगी, क्योंकि उसकी सत्ता कोई प्रेम से नहीं है, उसकी सत्ता जबरदस्ती की है, और जहां जबरदस्ती की सत्ता होती है वहां एक अवसर की आवश्यकता होती है, और जैसी अवसर मिलता है जनता को, जैसी अवसर मिलता है अड़ोस पड़ोस के देशों को, जैसी अवसर मिलता है वहां के विद्रोहियों को, वो बिल्कुल खुलकर सामने आ जाते हैं। और चीन को यह खतरा महसूस होने लगा है कि भारत से इन इस परिस्थिति में जब भारत ने हमारी उनकी ट्रेड ख़त्म कर दी हो, जब भारत ने उनकी इकोनॉमिक पॉलिसी भ्रष्ट कर दी हो, जब भारत ने उनकी विदेश नीति भंग कर दी हो, जब भारत ने उनका पूरे विश्व में स्थिति ख़राब कर दी हो, ऐसी स्थिति में अगर चीन की इकोनॉमी ख़राब हो जाए और चीन विवश हो जाए तो फिर जनता का विद्रोह करना स्वाभाविक है। और जनता विद्रोह करने के लिए चूंकि लंबे समय से बैठी हुई है, इसलिए चीन के लिए इससे बड़ा ख़तरा कभी पैदा नहीं हुआ जब से उसने, कम्युनिस्टों ने जब से वहाँ पर कब्जा किया। उन्नीस सौ उनसठ में दलाई लामा भारत में आए थे, तब से दलाई लामा को ही तिब्बत की सरकार माना जाता है। तिब्बत के लोग दलाई लामा को ही तिब्बत की सरकार मानते हैं और बाकी कब्जा तो कम्युनिस्टों ने करके रखा है, वो फिजिकल कब्जा है। जैसे हमारे देश के ऊपर अंग्रेजों ने फिजिकल कब्जा करके रखा था, लेकिन हम मेंटली कभी भी उसके नहीं हुए। जैसे मुगलों ने और मुसलमानों ने भारत पर फिजिकल कब्जा करके रखा था, लेकिन हम मेंटली कभी उनके अधीन नहीं हुए या हम संघर्ष करते रहे। वैसे ही सिचुएशन को चीन की है और मुझे लगता है कुछ अच्छे परिणाम भारत के पक्ष में आगे दिखाई देंगे। लेकिन चीन से ये जो, तिब्बत से ये जो खबर आई है, मुझे लगता है इसका स्वागत होना चाहिए और मोदी को साधुवाद कहना चाहिए। Thank you.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।